India और China दो हिस्टोरिकली राइवल नेशन चाँद पर nuclear power plant establish करने में Russia के साथ कोलैबोरेट करने के लिए रेडी है। यूरेशियन टाइम्स की रिपोर्ट और Russia की स्टेट ओन्ड न्यूज़ एजेंसी टैस के सोर्स से इस डेवलपमेंट की अनाउंसमेंट Russia के state nuclear agency corporation Rosatom के हेड एलेक्सी लिखचेव ने की। यह इनिशिएटिव 2040 तक मैंड Moon Mission और लूनर बेस एस्टेब्लिशमेंट के India के प्लान्स के अलाइन है। व्लादिवोस्तोक में ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम में बोलते हुए लिखचेव ने प्रोजेक्ट के इंटरनेशनल नेचर को आउटलाइन किया। उन्होंने वेंचर को चलाने वाले कोलैबोरेटिव स्पिरिट को हाईलाइट करते हुए कहा कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के इन्वॉल्वमेंट के साथ हमारे चाइनीज और इंडियन पार्टनर्स इसमें बहुत इंटरेस्टेड है। टैस के अकॉर्डिंग Rosatom की लीडरशिप में लूनर पावर प्रोजेक्ट का एम एक small nuclear power plant build करना है, जो हाफ मेगावाट तक एनर्जी जनरेट करने में कैपेबल हो। इस आउटपुट से लूनर बेस के ऑपरेशन का सपोर्ट एक्सपेक्टेड है। रशियन स्पेस एजेंसी रोस्कोमोस ने मई में अनाउंस किया था कि nuclear power plant पर पहले से काम चल रहा है और इसे Moon पर डेवलप करने के प्लान्स है। अब यहाँ ये सवाल उठता है कि क्यों कंट्रीज Moon पर nuclear power plant build करने की रेस में है। Russia और यूएस फ्यूचर के लूनर बेस के लिए पावर प्लांट एक्सप्लोर कर रहे हैं। NASA long term lunar settlement का सपोर्ट करने के लिए न्यूक्लियर रिएक्टर के पोटेंशियल को एसेस कर रहा है। इस टेक्नोलॉजी को लूनर एक्टिविटीज को सस्टेन करने के लिए क्रूशियल इंफ्रास्ट्रक्चर माना जाता है। lunar colony को डेवलप करने के लिए स्टेबल और कॉन्टिन्यूस एनर्जी सोर्स एसेंशियल है। न्यूक्लियर पावर को मोस्ट वायबल सोर्स माना जाता है। एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग Moon पर कॉलोनी स्टेब्लिश करने के लिए डेली एक्टिविटीज जैसे हीटिंग, ड्रिलिंग, रेफ्रिजरेशन और रोवर को पावर करने के लिए एसेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर एस्टेब्लिश करना जरूरी है। ऐसे कामों के लिए रिलायबल एनर्जी क्रूशियल है और न्यूक्लियर पावर ऐसे टास्क के लिए नेसेसरी एक कंसिस्टेंट और रोबस्ट सोर्स प्रोवाइड करता है। Lunar nuclear power plant का कंस्ट्रक्शन हाईली कॉम्प्लेक्स होने की उम्मीद है। Russia ने सजेस्ट किया है कि मैक्सिमम कंस्ट्रक्शन ऑटोनोमसली किया जा सकता है, जिससे डायरेक्ट ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट की नीड रिड्यूस हो जाएगी। 2021 में Russia और China ने एक joint lunar base the International Lunar Research Station ILRS present किया था, जिसकी पोटेंशियल कमीशनिंग 2035 और 2045 के बीच होगी। इस आउटगोइंग प्रोजेक्ट ने India से जुड़े करंट प्लान के लिए ग्राउंड वर्क रेडी किया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि India अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन में बैलेंस मेंटेन करने के लिए क्या कर रहा है। India यूएस और Russia के बीच अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन को आगे बढ़ा रहा है। यूएस कोलैबोरेशन से गगनयान मिशन में इंगेज होने के साथ ही India Russian lunar power project के थ्रू China के साथ कोऑपरेशन भी एक्सप्लोर कर रहा है। ISRO के चेयरमैन एस सोमनाथ ने 28 नवंबर 2023 को इंडियन सोसाइटी ऑफ जियोमैटिक्स और Indian Society of Remote Sensing द्वारा ऑर्गेनाइज सिम्पोसिस के दौरान Moon एक्सप्लोरेशन के लिए एक प्रोविजनल रोड मैप प्रेजेंट किया। यह प्लान India की रीसेंट लूनर सक्सेस और ह्यूमन स्पेस फ्लाइट के लिए बढ़ते एम्बिशन पर बेस है, जिसमें नरेंद्र मोदी द्वारा अर्ज किए गए 2040 तक एस्ट्रोनॉट को चाँद पर भेजने का लक्ष्य शामिल है। इंटरनेशनल लूनर न्यूक्लियर प्रोजेक्ट में India की इन्वॉल्वमेंट लूनर इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट को एक्सेलरेट कर सकती है।
2023 में India ने chandrayaan तीन के साथ moon पर रोबोटिक मिशन को सक्सेसफुली लैंड करने वाला फिफ्थ कंट्री बनकर सिग्निफिकेंट माइलस्टोन अचीव किया है। हालांकि India की लूनर एक्सप्लोरेशन की टाइमलाइन करेंटली Russia और China के ज्वाइंट एफर्ट से पीछे है, लेकिन लूनर न्यूक्लियर प्रोजेक्ट में इसकी पार्टिसिपेशन लूनर इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में इसके रोल को बढ़ा सकता है। 2021 में रोस्कोमोस और China के National Space Administration International Lunar Research Station plans पर काम कर रहे हैं। हालांकि जियोपॉलिटिकल टेंशन स्पेशली यूएस के साथ लूनर बेस पर इंटरनेशनल कोऑपरेशन को अफेक्ट कर सकता है। अब यहाँ ये सवाल उठता है कि लूनर एक्सप्लोरेशन के लिए न्यूक्लियर पावर की इंपॉर्टेंस इतनी क्यों है? न्यूक्लियर पावर लूनर एक्सप्लोरेशन के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी रिलायबिलिटी और लगातार एनर्जी सोर्स प्रोवाइड करने की ability long term lunar presence को सस्टेन करने के लिए एसेंशियल है। अनलाइक सोलर पावर जो चांद के 14 डेज लॉन्ग नाइट द्वारा लिमिटेड है, न्यूक्लियर रिएक्टर को कंसिस्टेंट पावर सप्लाई कर सकता है। NASA भी फ्यूचर लूनर बेस के लिए न्यूक्लियर रिएक्टर एक्सप्लोर कर रहा है। Lunar nuclear power plant project में India का पार्टिसिपेशन moon पर परमानेंट प्रेजेंस एस्टैब्लिश करने की ग्लोबल रेस में सिग्निफिकेंट स्टेप है।